Hello friend, welcome to SSC campus. दोस्तों, इस वीडियो को एनिमेशन के थ्रू समझेंगे ताकि पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए और लास्ट में इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर का भी सेट करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट भी करेंगे कि आप इस चैनल को Subscribe कर लें तथा साइड में बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि टाइम टू टाइम जो भी वीडियो हम अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फ्रेंड चलिए हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
क्लोरोफिल क्या होता है? तो देखिए क्लोरोफिल क्या होता है सबसे पहले हम ये समझते हैं। जो हमारा क्लोरोफिल एक प्रोटीन युक्त कॉम्प्लेक्स Compound है। क्लोरोफिल के कारण ही पत्तों का जो कलर होता है वो कैसा होता है, ग्रीन होता है। इसे फोटोसिंथेसिस पिगमेंट भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? फोटोसिंथेसिस पिगमेंट भी बोलते हैं। जो हमारा क्लोरोफिल होता है उसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन तथा मैग्नीशियम के तत्व से मिलकर ये बना होता है, ठीक है ना। देखिए क्लोरोफिल जो होता है ना, क्लोरोफिल दो टाइप्स के होता है, एक होता है Chlorophyll A तथा Chlorophyll B, ठीक है ना। यह ऑटोट्रॉफिक हरे पौधे में पाया जाता है, मतलब ये जो सभी जितने भी हमारे ऑटोट्रॉफिक पौधे हैं ना उस सब में ये पाया जाता है। ये क्लियर है? जैसे कि आप देख सकते हैं इसका केमिकल फार्मूला, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं कि जो हमारे प्लांट्स होते हैं वो कैसे, जो प्लांट के सेल होते हैं वो कैसे वर्क करते हैं, उसको हम एक एनिमेशन के थ्रू यहाँ समझते हैं। तो देखिए जैसे कि ये हमारा एक लीफ है प्लांट का, ये क्या है हमारा लीफ है। तो जो भी हमारा प्लांट होता है ना वो ऑटोट्रॉफिक होता है। इसका मतलब ये होता है कि वो सनलाइट से एनर्जी को क्या करता है, कैप्चर करता है। तो जितने भी हमारे प्लांट्स होते हैं सब प्लांट्स के अंदर प्लांट क्या होता है, सेल होता है, जिसको क्या होता है हमारे प्लांट सेल होता है। उस प्लांट सेल के पास बहुत सारे ऑर्गेनेल्स होते हैं। क्या होते हैं? ऑर्गेनेल्स होते हैं। क्लियर है? जिसे हम क्या बोलते हैं, क्लोरोप्लास्ट। जिसे हम क्या बोलते हैं, क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। तो जो हमारा क्लोरोप्लास्ट में फोटोसिंथेसिस होता है यह ग्रीन होता है क्योंकि इसमें green pigment होता है जिसे क्लोरोफिल हम क्या बोलते हैं, क्लोरोफिल बोलते हैं। जैसे आप देख पा रहे होंगे क्लोरोफिल का स्ट्रक्चर कैसे होता है। तो पौधे के जिस सेल में क्लोरोफिल पाया जाता है वही फोटोसिंथेसिस में भाग लेता है। ये क्लियर है? मतलब जिस पौधे के सेल में क्लोरोफिल पाया जाता है वही फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में क्या करता है, पार्टिसिपेट करता है, भाग लेता है, ठीक है ना। अब दोस्तों जैसे कि हम जानते हैं क्लोरोफिल पत्तियों का green pigment होता है, ठीक है। इसके चार घटक हैं, कौन कौन से? तो chlorophyll A, chlorophyll B, कैरोटीन तथा जैथोफिल, ठीक है। इसमें Chlorophyll A एवं Chlorophyll B हरे रंग का होता है, ठीक है ना, और ये ऊर्जा ट्रांसफर करता है।
ये क्या करता है, ये जो हमारा फोटोसिंथेसिस होता है उसका ये सेंटर होता है। जो क्लोरोफिल होता है सूर्य के प्रकाश में उपस्थित लाल रंग को सबसे ज़्यादा अवशोषित करता है, मतलब सबसे ज़्यादा ऑब्जर्व करता है। मतलब फोटोसिंथेसिस की जो दर होती है वो लाल रंग में सबसे ज़्यादा होती है और बैंगनी रंग में सबसे कम होती है। इस चीज़ को, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, याद रखना ये ज़रूरी है, ठीक है ना। तो अब हम बात करते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चंस की, मतलब क्या-क्या क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड जो एग्जाम से में पूछे जाते हैं और इससे क्या-क्या क्वेश्चंस हमें जानना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि प्लांट सेल में जल किस प्रोसेस के द्वारा पहुंचता है। तो देखिए प्लांट सेल में जो जल होता है ना वो ओस्मोसिस के द्वारा पहुंचता है। किसके द्वारा? ओस्मोसिस के द्वारा पहुंचता है। इस क्वेश्चंस में क्या पूछ रहा है कि प्लांट सेल में कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल से किस प्रकार पहुंचती है। तो देखिए कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है ना वो वायुमंडल से जो प्लांट सेल में डिफ्यूजन के द्वारा पहुंचती है। किसके द्वारा? डिफ्यूजन के द्वारा पहुंचती है। पत्तियों के हरे रंग का कारण क्या है? किस वजह से पत्तियों का रंग जो होता है ना हरा हो जाता है, ग्रीन हो जाता है? तो देखिए उसका मेन कारण होता है क्लोरोफिल। क्लोरोफिल के वजह से ही ये पत्तियों का जो रंग जो होता है ना वो किस कैसा होता है, ग्रीन होता है। क्लोरोफिल में कौन सा तत्व पाया जाता है? सोचिए और बताइए कि क्लोरोफिल में कौन सा तत्व पाया जाता है। तो देखिए क्लोरोफिल में मेनली मैग्नीशियम, मैग्नीशियम पाया जाता है। और भी तत्व होते हैं लेकिन जो मेन हमारा होता है ना वो मैग्नीशियम पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि क्लोरोफिल कितने घटक होते हैं, मतलब क्लोरोफिल के कितने घटक होते हैं। तो देखिए क्लोरोफिल के चार घटक होते हैं। कौन कौन से? Chlorophyll A, chlorophyll B, कैरोटीन तथा जैथोफिल, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं कि क्लोरोफिल प्रकाश में किस रंग को ग्रहण करता है। तो क्लोरोफिल जो होता है ना प्रकाश में आ, लाल, नीला और बैंगनी रंग को ग्रहण करता है। क्लियर है? प्रकाश संश्लेषण मतलब फोटोसिंथेसिस की जो दर होती है किस रंग में सबसे अधिक होती है? तो अवश्य लाल रंग में सबसे ज्यादा जो होता है ना प्रकाश संश्लेषण का दर जो होता है सबसे ज्यादा होता है। अब पूछ रहा है कि जो फोटोसिंथेसिस मतलब प्रकाश संश्लेषण की जो दर है किस रंग में सबसे कम होती है? तो बैंगनी रंग में सबसे कम होती है और लाल रंग में सबसे ज्यादा होती है।